नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल Desi Khana Desi Vlog में। आज मैं आप सभी के साथ आलू के पराठे की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होगा, बिल्कुल सॉफ्ट पराठा बनके तैयार होगा और बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो इस रेसिपी को आप ध्यान से देखिएगा, आपको आलू का पराठा बनाने में कभी कोई परेशानी नहीं होगी और आलू का पराठा हर बार बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो इसे बनाने के लिए ना सबसे पहले इसके लिए थोड़ा सा मसाला बना लेते हैं। तो मसाला बनाने के लिए ना मैंने कुंडी के अंदर एक चम्मच खड़ा धनिया, जीरा और थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल के उसे दरदरा सा पीस लिया है। तो दरदरा सा पीस के आप इसे तैयार कर लेना है। इससे पराठे में बहुत ही अच्छा टेस्ट और खुशबू आती है। इधर मैंने आलू लिए हैं उबले हुए, आलू को भी अच्छे से मैश कर लेंगे। तो आलू को अच्छे से मैश करने के बाद ना इसके अंदर एक बारीक कटी हुई प्याज डाल देनी है, चार से पाँच हरी मिर्च डाल देनी है और जो मसाला हमने कूट के रखा हुआ था वो भी डाल देना है। स्वाद के अनुसार नमक डालना है, थोड़ा सा इसमें धनिया पाउडर, एक चुटकी जितनी हल्दी इसके अंदर डाल देनी है, एक चम्मच चाट मसाला और सभी चीज़ों को ना अच्छे से मिला लेना है। तो ये आलू की स्टफिंग तैयार हो गई है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। और जो हम रोटी बनाते हैं ना तब आटा लगाते हैं, आपको वैसा ही नॉर्मल आटा लगा करके तैयार रखना है। और फिर इसकी हम मोटी सी थोड़ा लोई बेल लेंगे। जैसे रोटी बनाते हैं तो थोड़ी पतली लोई रखते हैं, लेकिन आलू का पराठा बनाएँगे तो थोड़ी सी उससे मोटी रखेंगे और उसे बहुत ज़्यादा नहीं बेलेंगे। तो बस आपको इतना ही उसे बेलना है। फिर इसके अंदर आलू की स्टफिंग भरनी है। थोड़ा सा ऊपर से सूखे आटे का हाथ लगा करके इस तरीके से बंद कर लेंगे। तो इससे ना आलू के पराठे झटपट बन के तैयार हो जाते हैं, बिल्कुल भी समय नहीं लगता है। फिर इसके ऊपर से सूखे आटा लगाएँगे ताकि स्टफिंग है वो बाहर नहीं निकले। थोड़ा ना आपको क्या करना है कि इसे इस तरीके से हाथ से बधाना है। अगर आप इसको हाथ से इस तरीके से बनाएँगे फिर बेलन से बेलेंगे ना तो पराठा कभी नहीं फटेगा। और इसको हल्के हाथ से बेलना है, बेलन की ज़्यादा दाब आपको नहीं लगानी है। तो ये देखिए एकदम से परफेक्ट हमने आलू का पराठा बेल के तैयार कर लिया है। अभी लोहे के तवे पे इसे घी लगा करके दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे। तो इस तरीके से अगर आप आलू के पराठे बनाएँगे ना तो पराठे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। और मैं तो आपसे कहूँगी कि आप इसे देसी घी में बना करके खाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आज से ना आपको आलू के पराठे बनाना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं लगेगा, बल्कि बहुत ही झटपट से आलू के पराठे बना करके तैयार कर लेंगे। और इससे भी आसान रेसिपी अगर आपको देखनी है तो आप मेरे चैनल पर जा कर के देख सकते हैं। मैंने इससे भी आसान रेसिपी अपने चैनल पर दी हुई है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं ऐसी किसी न्यू रेसिपी।